Hi, Winds Math, it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. तो आपके थंबनेल पे एंड राइट now आपके स्क्रीन पे एक question है which one is SSC 2017 का question है। मैं चाहता हूं कि आप video को करो पॉज, इस question को करो सॉल्व। और अभी तक इस question को किसी ने नहीं सॉल्व किया है, ना किसी टीचर ने सही सॉल्व किया है, ना किसी ब्लॉग ने सही सॉल्व किया है। तो मैं आपको बताऊंगा इस question के पीछे का एग्जैक्टली क्या रहस्य है। बट उससे पहले मैं चाहता हूं कि आप video को करो पॉज, इस question को ट्राई करो सॉल्व करने का। ये डिट्टो SSC 2017 का एक question है, इसलिए 2017 में SSC के लिए और 2012 में SSC के लिए मेरा रिस्पेक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छे question सॉल्व किए थे। तो I hope आपने video पॉज किया होगा और इस question को सॉल्व किया होगा। आपके पास question लिखा हुआ है, लेकिन मैं फिर से लिखता हूं आपको question को समझने के लिए। मैं फिर से क्यों लिख रहा हूं इसके पीछे की कहानी बताऊंगा आपको मैं। One minus P square one minus Q square का वैल्यू दिया हुआ है √3/2। लोग बोलते हैं कि वेरिएबल में कंडीशन दिया हुआ है, ठीक है। एंड उसके बाद question आपसे पूछ लिया है क्या, चलो two into P square plus two into Q square plus two into P square Q square plus under root of two into P square plus two into Q square minus two into P square Q square का वैल्यू पूछा गया है। ऑप्शंस भी बहुत प्यार से दिए गए हैं। और ऑप्शंस आपके क्या क्या है, ऑप्शंस आपका है टू, ऑप्शन नंबर बी क्या है √2, ऑप्शन नंबर सी क्या है 1 और ऑप्शन नंबर डी क्या है None of these. With कोई कंडीशन नहीं लिख दिया गया है, यहाँ पे ये है, यहाँ पे है, और कोई कंडीशन नहीं दिया गया है। तो लोग बोलते क्या है, मतलब चाहे तो आप बोलते होंगे या बहुत सारे टीचर्स बोलते होंगे। देखो मैं किसी टीचर्स या किसी ब्लॉग को गलत नहीं कर रहा हूं, लोगों से गलतियां होती हैं, मेरे से कैलकुलेशन में गलतियां होती हैं। अगर आप मेरे क्लास में होइएगा, मुझको जानते होंगे तो मैं अपनी CAT की कहानी सुनाता हूं। जब मैंने एक्चुअली जो मेरा अपना CAT था जिसके थ्रू मैंने एमबीए की, मैंने 12 इंटू टू को क्या कर दिया 14 और question सॉल्व कर दिया। और कमबख्त इसके मिस कैलकुलेशन के बावजूद भी आंसर था ऑप्शन में, मैंने गलत कर दिया और I got only 99.99 percentile. अगर ये में से गलती नहीं होती तो डॉट हंड्रेड परसेंटाइल होता मेरा। ठीक है, गलतियां सबसे होती है, उस गलती को सुधारनी चाहिए, आपको उससे सीखना चाहिए। मैं किसी भी टीचर को टारगेट नहीं कर रहा हूं, मैं ये video बना रहा हूं बच्चों के लिए कि आपको पता होना चाहिए कैसे सॉल्व करते हैं, कैसे नहीं सॉल्व करते हैं। बहुत आराम से इस question को सॉल्व किया जाता है। देखिए लोग बोलते हैं कि आप बेटा, बॉस, भाई, जो उनको बोलना है वो बोलते हैं। मैं आपसे क्या बोलना चाहता हूं, बॉस देखो आपके पास यहाँ पे है कंडीशनल वेरिएबल में इक्वल टू दिया हुआ है, question वेरिएबल में है, बट यहाँ वेरिएबल नहीं है, तो दिल बहुत बोलता है कि कुछ वैल्यूज पुट कर दो, सॉल्व कर दो, आंसर आएगा। लेकिन अगर आपके पास None of these होता है तो कुछ वैल्यू नहीं सॉल्व करते हैं, दो तीन वैल्यूज को पुट करना चेक करते हैं। मैं लेता हूं कि p को अगर मैं जीरो मान लूं, चलिए मैंने p को क्या माना जीरो, अगर ये जीरो होगा तो ये वन होगा, उधर जाके ये क्या देगा One minus Q square equal to root three by two होगा। इसको मैं यहाँ से अगर हटाऊँगा, चलिए मैं इसको हटाता हूँ थोड़ी देर के लिए और आपके लिए पूरा लिखता हूँ। ये दिखेगा one minus P square equal to three by four होगा। पी स्क्वायर का वैल्यू इधर से इधर आएगा तो होगा one minus three by four is equal to one by four. सारा आपसे छोटा दिख रहा है because मैं थोड़ा छोटा लिखता हूँ, तो यहाँ से पी का वैल्यू होगा plus minus one by two. मैं आपको तीन लेवल के टीचर्स के बारे में बताऊँगा। पहला, एक जो जीरो मानकर सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दूसरा जो थोड़ा डीप जाके सॉल्व करते हैं, और तीसरा आपको पूरा कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। चलिए ये है, मैंने p को जीरो किया तो ये मुझको पता है कि वैल्यू जीरो हो जाएगी, ये वैल्यू जीरो हो जाएगी। यहाँ क्या दिखेगा, यहाँ दिखेगा √2 क्यू, ठीक है। अब आपने क्या किया, यहाँ p जीरो यहाँ जीरो, ये भी क्या हो जाएगा √2 क्यू, मतलब हो जाएगा टू रूट टू क्यू। क्यू का वैल्यू प्लस माइनस वन डालते हैं, सॉल्व करते हैं, यहाँ से यहाँ कैंसिल हो जाएगा, ये होगा प्लस माइनस रूट टू। तो आपका दिल बोलेगा कि दो ऑप्शन है, दिमाग बोलेगा यही आंसर है, आप इसको टिक आउट करिएगा, आगे चले जाइएगा। लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक चीज और बताता हूँ। देखो ये आपका क्या है रूट, ये क्या है रूट। रूट हमेशा नॉन निगेटिव होता है, तो ये कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता है, ये कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता है। तो दो निगेटिव नहीं होने का समेशन निगेटिव कहीं नहीं हो सकता है। तो यहाँ से तो मेरा ये √2 आएगा। और उसके बाद क्लास वन के टीचर क्या बोलते हैं कि बॉस गट फीलिंग पे जाइए, सॉल्व कीजिए, नन ऑफ दीज पे क्यों मारते हैं, क्वेश्चंस होगा तो यही होगा, नहीं तो क्वेश्चन गलत होगा। देखिए अगर आपके पास नन ऑफ दीज होता है तो एक क्वेश्चन के लिए एक वैल्यूज के लिए सॉल्व मत किया कीजिए। अगर मैं आपसे फिर से बोलता हूं, अगर कुछ और वैल्यूज होता, यहां पे अगर डी ऑप्शन होता तो मैं इसको सॉल्व करते हुए आगे निकल जाता, मुझको कोई पंगा नहीं है। बट यहां पे नन है तो हमें एक वैल्यूज के लिए और चेक करना होगा। किसी को मैं मान लेता हूं पी को 2 मानता हूं, अगर आप पी को 2 मानिएगा, इसी तरह वैल्यूज पुट कीजिएगा तो क्यू का जो वैल्यू आएगा वो आएगा plus minus root five by two. आप सॉल्व करके देख लीजिए। अब आप बोलेगा सर पी को अगर मैं 2 पुट कर दूं तो ये निगेटिव हो जाएगा। बॉस निगेटिव होगा, अच्छी बात है, तो इसको हम लोग पॉजिटिव बना देते हैं ना। इसको हम लोग क्या करते हैं, इसको कर देते हैं पी स्क्वायर माइनस वन और इसको करते हैं क्यू स्क्वायर माइनस वन। क्या ऐसा लिख सकता हूं? हाँ, हम ऐसा लिख सकते हैं बिकॉज उन्होंने कोई कंडीशन नहीं दिया है, उन्होंने नहीं बोला है कि पी वन से कम है या क्या है नहीं है। अगर वो कुछ बोलते ऐसा तो मैं ऐसा करता, उन्होंने कोई कंडीशन नहीं दिया, मैंने आगे पीछे लिख दिया। यहां से क्यू का वैल्यू आप निकाल सकते हैं बहुत प्यार से सॉल्व करते हुए। इसको अगर यहां पुट कीजिएगा तो √2 नहीं आएगा, मतलब इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, नन ऑफ दीज। कभी भी नन ऑफ दीज क्वेश्चन होता है जब आपके पास वेरिएबल्स होते हैं, जब आपके पास वेरिएबल्स होते हैं और क्वेश्चन भी वेरिएबल्स में होता है और कंडीशन में वेरिएबल नहीं होता है, तो दो क्वेश्चन पुट कीजिएगा। एक आप जीरो पुट कर पुट कर लिए, वन नहीं पुट कर सकते हैं बिकॉज जीरो बन जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, नहीं पुट कर सकते हैं वन, तो टू पुट करके ट्राई कीजिए। देखिए आपके पास दो आंसर्स आ गए, एक तो √2 और एक पता नहीं बहुत घटिया वाला वैल्यूज मिलेगा टू और प्लस माइनस रूट फाइव, आप प्लस ले लो, बहुत घटिया वैल्यूज मिलेगा।
आंसर्स नहीं आएगा, मुझको ये तो पता है, मतलब इसका आंसर है None of these. मुझको पता है इस वीडियो देखने के बाद आपको लगेगा पता नहीं क्या पढ़ा रहा हूं मैं, बट मैं आपको वो पढ़ा रहा हूं जो आपको पता होना चाहिए। अगर आपके पास None of these होता है तो अपनी गट फीलिंग, अपने दिमाग को रखिए थोड़ा दूर, क्वेश्चन को कीजिए सॉल्व। तो ये उन लोगों के लिए वीडियो था जो क्लास वन मेंटालिटी के लोग हैं, मतलब मैं जीरो पुट कर दूंगा, सॉल्व कर दूंगा। वो तभी कीजिएगा जब आपका None of these नहीं होगा। आपको दो वैल्यूज लेने होते हैं, एक वैल्यूज जनरली वन से बड़ा लेते हैं, इसको याद रखिएगा। अब मैं दिखाता हूं क्लास टू लोग जो बोलते क्या है, आइए इसको कॉन्सेप्ट से सॉल्व करते हैं। स्क्वायरिंग करता हूं, ये मैं दिखेगा वन, ये यहां से यहां दिखेगा minus P square minus Q square plus P square Q square equal to three by four. ठीक है, मैं इसको इधर भेजता हूं, इसको इधर भेजता हूं, यहां हो जाएगा P square plus Q square equal to, ये जो है आपका इधर आएगा तो ये दिखेगा one by four plus P square Q square. ये उन लोगों के लिए है जिनको अलजेब्रा पसंद है और जिनको स्क्वायरिंग स्क्वायरिंग करना अच्छा लगता है। अब वो क्या बोलते हैं, यहां तक तो ठीक है, ऐसा करो P square plus Q square में पी क्यू ऐड कर दो, बहुत अच्छा, one by four plus P square Q square में पी क्यू ऐड कर दो, कर दिया मैंने। ये दिखेगा वन बाई टू, ये जो दिखता है ये दिखता है one by two plus P Q का होल स्क्वायर, यहाँ ठीक है, ये दिखेगा one by two plus P Q का whole square, because half square plus this square two यही होगा। अगर उन्होंने कहा इधर भी रूट लगा देंगे तो इधर भी रूट लग जाएगा, मैंने कहा अच्छी बात है आप लगा दीजिएगा। ये जो निकलेगा ये निकलेगा वन प्लस पी क्यू, यहां तक मुझको पता है। क्या ये सही लिखा है या मैंने गलत लिखा? अब आपको एक बात और समझ में आनी चाहिए, थोड़ा सा छोटा दिख रहा होगा कि अगर ये पॉजिटिव होगा तो इसे निकलेगा कुछ और निकलेगा। मैं आपको एक और चीज बताता हूं, उन्होंने बोलेगा कि यहां पे पी क्यू को माइनस कर दो, यहां पे इस क्वेश्चन में पी क्यू को माइनस कर दो, तो मैं यहां पे माइनस करता हूं P square Q square minus Q P Q, ये दिखेगा वन माइनस पी क्यू का होल स्क्वायर। वो बोलेंगे यहां पे रूट लगा दो, हम यहां पे रूट लगा देंगे, बॉस निकलेगा क्या? ये अगर रूट होगा तो आपको इसका दो वैल्यूज निकलेगा, एक by two minus P Q, because root से बाहर कभी भी निगेटिव नहीं होता है, एक निकलेगा P Q minus one by two. ये कब निकलेगा? जब P Q one by two से छोटा होगा। ये कब निकलेगा? जब P Q one by two से बड़ा होगा। अगर आप दोनों को ऐड कीजिएगा तो अलग-अलग वैल्यूज मिलते हैं। तो इसका जो कंडीशन है क्वेश्चन का, एक्चुअली, एक्चुअली जो कंडीशन है, ये कंडीशन है P Q should be less than one by two. अगर ये दिया रहेगा तो मैं इस आंसर के पास पहुंच सकता हूं, अगर ये दिया रहेगा। अगर नहीं दिया हुआ है तो आंसर None of these होगा। आप अलग-अलग वैल्यूज के साथ क्रॉस चेक कर दीजिए, आंसर आपका अलग-अलग मिलेगा, ये आपको पता होना चाहिए। तो मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहता हूं, ये प्रॉपर मेथड है, लेकिन क्या आपके पास None of these है तो दो वैल्यूज के लिए क्रॉस चेक किया कीजिए, एक जीरो के लिए और एक वैल्यू थोड़ा बड़े वैल्यू के लिए क्रॉस चेक कीजिए, नहीं तो अलजेब्रा से सॉल्व कीजिए। और रूट के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, मैं आपको फिर से बोलता हूं कि अगर आपसे पूछा जाए, मैं इसको हटा दे रहा हूं, ये क्वेश्चन बहुत फेमस होते हैं ये सब क्वेश्चन, और इसमें बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है ना, वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर का अंडर रूट क्या होगा, तो इसका जो आंसर क्या होता है, ये वन माइनस एक्स भी हो सकता है क्योंकि रूट के अंदर से पॉजिटिव निकलता है जब एक्स वन से छोटा होगा, ये हो सकता है एक्स अगर वन से छोटा हो, एक्स प्लस वन से बड़ा हो। तो इस टाइप से क्वेश्चंस के लिए तैयार रहिएगा एग्जाम में। ये वीडियो उन लोगों की आंखें खोलने के लिए है जो वेरिएबल के साथ खेलना नहीं जानते हैं। None ऑफ दीज हो तो हम एक से ज्यादा वेरिएबल क्रॉस चेक करते हैं या कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, नहीं तो अगर None of these नहीं हो, बाय द वे मुझको पता है कि ऑप्शन सही सिलेक्ट करना है, तो हमें करना क्या होता है, कुछ और वैल्यूज को चेक नहीं करना होता है, एक वैल्यूज के लिए चेक करेंगे, जो आंसर आएगा आंसर वही होगा। अगर कुछ पंगा होता है तो क्वेश्चन गलत है, क्वेश्चन हटा दिया जाएगा, बट None of these देने का मतलब है कि क्वेश्चंस मैं सेव कर रहा हूं। क्वेश्चन सेटर हमेशा क्वेश्चन सेव करता है None of these के लिए, कि None of these होने का मतलब है कि कैन नॉट बी डिटरमाइंड भी यहीं छुपा हुआ है। तो कभी भी अगर आपके पास अलजेब्रा में या किसी भी ट्रिग्नोमेट्री में या कहीं भी None of these होता है तो आपको थोड़ी सी सावधानी बरतनी होती है, वैल्यूज को क्रॉस चेक करना होता है। गट फीलिंग तो बहुत अच्छी बात है, आप जा सकते हैं। क्वेश्चंस नहीं हटाया जाता है क्वेश्चन सेटर के द्वारा या एग्जामिनर्स के द्वारा या एग्जाम जो भी कंडक्ट करता है उसके द्वारा। मैं चाहता हूं कि आप सीखिए, पूरा सीखिए। लेवल वन वैल्यूज पुटिंग अच्छा था, आंसर गलत था। जो मैंने प्लस माइनस किया यहां पे उन्होंने गलती कर दी थी, ये भी गलत था। तो इसका जो पूरा आंसर है कंडीशन के साथ अगर मैं जाऊं तो answer is none of these, जो एक्चुअली आंसर होना चाहिए, जिसको आज तक सबने गलत किया है, चाहे वो कोई टीचर हो, कोई ब्लॉग हो या SSC का मुझको नहीं पता है आरटीआई में उन्होंने हटाया या नहीं हटाया, मैंने आरटीआई डाला है अभी तक रिप्लाई नहीं आया कि इस क्वेश्चन को उन्होंने हटाया था या नहीं हटाया था। तो answer of this question is option number D, actually option number D. इसके अलावा अगर यहाँ पे जीरो होता तो मैं ऑप्शन नंबर बी के साथ जाता। तो इस क्वेश्चन का आंसर यही है। मैं आपसे ये चाहता हूं आप सही चीज सीखिए, लोगों से गलतियां होती हैं, इसलिए शायद पेंसिल के ऊपर में इरेजर रखा जाता है कि अगर कुछ गलती हो तो उसको साफ किया जाए। मेरा एक ही एम है कि आपको बेस्ट लर्निंग मिले, सबसे सही लर्निंग मिले। और मैंने SSC के क्वेश्चन को क्यों उठाया है, क्योंकि SSC की जनता ज्यादा रोती है कि अच्छा ये आएगा या नहीं आएगा, ये आपके एग्जाम में आया हुआ है, आपको इतना पता होना चाहिए और आगे भी अपना बेस्ट देना चाहिए, क्योंकि बहुत सही क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। आप अपना बेस्ट देते रहिए, मैं अपना बेस्ट देता रहूंगा और आइए मिलकर एग्जाम को क्रैक करते हैं। Myself Amiya, God bless you, happy learning and bye bye.